हरिः ओम श्री गुरुभ्यो नमः। हरिः ओम। इत्यार्षे श्रीमद् रामायणे वाल्मीकीये आदिकाव्ये balakanda सप्ततितमः सर्गः। इस प्रकार सुबह होने पर राजा जनक महर्षियों के सहयोग से अपना यज्ञ कार्य संपूर्ण कर चुके और उसके पश्चात वाक्यों में मर्म जानने वाले राजा जनक ने अपने पुरोहित शतानंद जी से यह वचन कहे। हे शतानंद जी, मेरे महातेजस्वी और वीर्यवान भाई कुशध्वज, यह अत्यंत धर्मात्मा है। वह इस समय इक्षुमती नदी का जल पीकर उसके किनारे कल्याणमयी सांकश्या नगरी में निवास कर रहा है। वह मेरा भाई कुशध्वज चारों ओर से परकोटों की रक्षा के लिए शत्रुओं के निवारण में समर्थ है और वहां बड़े-बड़े यंत्र लगे हुए हैं। वह संकश्या नगरी पुष्पक विमान के समान विस्तृत एवं पुण्य से उपलब्ध होने वाली स्वर्गलोक के समान अति सुंदर है। वहां रहने वाले मेरे भाई कुशध्वज इस शुभ अवसर पर यहाँ उपस्थित देखना चाहता हूँ, क्योंकि वह मेरे यज्ञ का संरक्षक है। वह मेरे साथ सीता राम के विवाह के मंगल कार्य को मेरे साथ रहकर देखेंगे। राजा जनक के यह वचन सुनने के पश्चात महर्षि शतानंद जी ने समीप के कुछ धीर स्वभाव के पुरुषों को बुलाया और राजा जनक का आदेश सुनाया।